Yeah, you better listen. I'm bringing heat. Your
हेलो दोस्तों, मैं आपका नाम भाई आज बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है। तो भाई देखो, आज बेसिकली जो मैं ट्रिक मतलब शेयर करने वाला हूँ आपके लिए गिल्ड फेस्ट के ऊपर है। जी बिल्कुल मतलब आप मैं आज मैं आपको बताऊंगा कि भाई देखो किस तरीके से मतलब आप गिल्ड फेस्ट में हाई पॉइंट्स बना सकते हैं विदाउट एनी मतलब कोई भी दिक्कत के। तो भाई देख सकते हो मैंने छः टास्क में सिर्फ 780 पॉइंट बनाए हैं, मतलब अप्रॉक्सीमेटली कोई ज़्यादा बड़ा अकाउंट भी नहीं है मेरा, देख सकते हो भाई देखो 78 मिलियन का माइट है मेरा बस ओवरऑल। तो भाई आज मैं आपको बताऊंगा कि भाई देखो कौन से आपको टास्क चुनने चाहिए जो आपको बेस्ट रहेंगे कि मतलब आप जो उसे कंप्लीट कर सको, और मैं ये भी बताऊंगा कि वो कब कब आते हैं और कब कब मतलब आप उनको कंप्लीट कर सकते हैं। और भाई ये जो टास्क होंगे ना, ये मतलब एक मैं बता रहा हूँ आपको बीस मिलियन का माइट भी होगा ना, बीस मिलियन छोड़ा पाँच मिलियन माइट भी है ना, तो आप उसमें से ऑलमोस्ट मतलब जो मैं टास्क बताऊंगा आप वो कंप्लीट कर पाएंगे। और ये बहुत ही ईजी ट्रिक होने वाली है भाई। देखो बेसिकली गिल्ड फेस्ट ये नहीं है कि आप कोई सा भी क्वेस्ट उठा लें और उसको कंप्लीट करना शुरू कर दें, तो ऐसे आपके पॉइंट्स नहीं अचीव हो पाएंगे। और मैं अभी आपको दिखाता हूँ भाई देखो मतलब ऑसम तरीका है एकदम, मतलब भाई इतनी ईजिली आप हज़ार पॉइंट अप्रॉक्सीमेटली हज़ार पॉइंट, मेरे को पता है मोस्टली गिल्ड्स में हज़ार पॉइंट मांगते हैं वो लोग कि आप हज़ार पॉइंट बनाओ नहीं तो आपको हम गिल्ड से किक आउट कर देंगे ये वो। तो इसीलिए कह रहा हूँ कि भाई देखो हज़ार पॉइंट बहुत ईजी है। मेरे 78 मिलियन माइट है, मैं इसमें 1200 पॉइंट तक लेके जाऊँगा इस गिल्ड फेस्ट में, ये जो अभी जुलाई का चल रहा है 2021 का। तो भाई चलो अब बात कर लेते हैं सीधा मुद्दे पे। तो भाई देखो आपको कौन से टास्क चुनने हैं, कौन से नहीं करने हैं, आपको कैसे करने हैं मैं वो भी बताऊंगा। ईजी तरीका होता है बहुत ही ज़्यादा। तो भाई अभी सबसे पहले एक हमारा गिल्ड क्वेस्ट है, इसको ज़रा कलेक्ट कर लेते हैं और फिर बात करते हैं। भाई देखो मेरे पे एक अटैम्प्ट अभी भी बचा हुआ है इस गिल्ड फेस्ट का, और मेरे पॉइंट्स अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, ये अपडेट हुआ नहीं है, बेसिकली 780 पॉइंट ही दिखा रहा है अभी भी। तो भाई देखो मैं आप दिखा देता हूँ वन सेकेंड, ये अपडेट क्यों नहीं हो रहा है, जो भी है मतलब 800 कुछ पॉइंट हो चुके हैं मेरे ओवरऑल। तो अब बात करते हैं कि भाई देखो कौन सा आपको गिल्ड क्वेस्ट आपको कौन सा लेना चाहिए, क्योंकि भाई देखो अब जैसे मान लो ये वाला है, इसमें क्या होता है कोलोसम बैटल 20, भाई बहुत मुश्किल है, आपको कम से कम 3-4 दिन इसमें वेस्ट करने पड़ेंगे। और इसमें भाई देखो और भी काफ़ी सारे होते हैं जो आप लोग बाग ले लेते हैं, फॉर्जिंग वाला बिल्कुल मतलब भाई, और ये कंप्लीट एडमिन क्वेस्ट बिल्कुल नहीं करना है इसको, क्योंकि ये सिर्फ पॉइंट्स आपको बहुत कम पॉइंट्स मिलते हैं। और एडमिन क्वेस्ट चलो ठीक है, आप इसे लास्ट में कर सकते हैं अगर आप पे टाइम कम है, आप भूल गए करना क्वेस्ट तो कर सकते हैं। और भाई देखो हेल इवेंट भाई बहुत मुश्किल होते हैं हेल इवेंट, तो इसको भी मत लो क्योंकि ये सारा वेस्ट ऑफ टाइम है। तो आपको लेने कौन से, आप वो उस पर बात कर लेते हैं। <clears throat> तो भाई देखो यहाँ पर एक टास्क था जो कि अभी किसी ने ले लिया, बट मैं आपको दिखाता अभी। तो भाई देखो रैली क्वेस्ट जो होता है ना आपको वो लेना है। इसमें क्या होता है रैली आपको मतलब 4-5 मतलब जो एसेंस होते हैं आपको वो कलेक्ट करने होते हैं, जो कि बहुत ईजी होते हैं। ये 130 पॉइंट्स का आता है, 134, 137 का। तो आपको रैली क्वेस्ट जो होता है वो ज़रूर करना है।
क्योंकि वही सबसे हाई पॉइंट्स मिलेंगे। और भाई देखो जैसे कि फेक हेल्प का है, सिर्फ 40 हेल्प में 106 पॉइंट, तो इसी तरीके का एक आता है 120 हेल्प का जिसमें 140 पॉइंट्स मिलते हैं। तो आपको ये क्वेस्ट लेना है क्योंकि ये जो इजी क्वेस्ट है, फेक हेल्प आप अपने दूसरे अकाउंट से या फिर मतलब अपने किसी दोस्त से कह करके ले सकते हैं गिल्ड में। तो ये बहुत ईजी टास्क है, ये इवन चार मिलियन माइट होगा ना वो भी कर सकता है 120 फेक हेल्प। तो ये एक हो गया, एक टास्क ये हो गया हमारा। और दूसरा टास्क मैंने आपको बताया कि भाई देखो, दूसरा टास्क आपका जो रहेगा वो है गैदरिंग। भाई गैदरिंग में ये जो इवेंट होता है ना 143 पॉइंट्स का, ये बेसिकली 10 मिलियन माइट के कर सकते हैं, उन पर सोल्जर होते हैं गैदरिंग के लिए। छोटे प्लेयर्स इसलिए नहीं कर पाएंगे क्योंकि गैदरिंग के लिए उतने ज़्यादा सोल्जर और नहीं होते स्पीड वगैरह। तो ये क्या, ये क्वेस्ट बहुत ईजी होता है, 143 पॉइंट्स भाई बहुत सबसे मैक्सिमम और सबसे बेस्ट मुझे यही क्वेस्ट लगता है। अगर आपके इसके सात इवेंट आपने कर लिए ना तो भाई समझ रहे हो 143 के हिसाब से लगा लो, मतलब अप्रॉक्सीमेटली हज़ार से तो ऊपर बहुत जाएगा आराम से। तो भाई आपको ये क्वेस्ट करना है, इसमें 15 मिलियन स्टोन गैदर करना, और ये लास्ट के सिर्फ टू डेज़ में आता है, सिर्फ लास्ट के टू डेज़। तो आपको ये सिर्फ तीन क्वेस्ट आपने बचा के रखने हैं जो लास्ट के टू डेज़ में आपको ये गैदरिंग करनी है सिर्फ। और पहला आपका मैंने बताया फेक हेल्प वाला मतलब जो होता है। और भाई देखो तीसरा जो आपका मेन रहेगा वो रहेगा आपका मतलब रैली क्वेस्ट। जब भी, भी आप किसी पे मतलब रैली वगैरह करते हैं तो डार्क एसेंस मिलते हैं ना, उसका एक क्वेस्ट आता है जो कि one thirty four five points के अप्रॉक्सीमेटली होता है, जो कि बहुत औसम होता है भाई। तो आपको ध्यान रखना है कि भाई आप उस वाले क्वेस्ट को ज़रूर करें क्योंकि वो बहुत ईजी और बहुत ही अच्छा होता है। और भाई देखो <clears throat> जिन भी भाई ने हमारे मतलब इस सोलो ट्रैप की वीडियो नहीं देखी, मतलब जो अभी अभी हमने जस्ट अभी अभी हमने अपलोड करी है थोड़ी देर पहले ही, तो उस वीडियो को ज़रूर देखना क्योंकि भाई बहुत औसम वीडियो है। आपको उसमें पता लग जाएगा कि भाई ये सोलो ट्रैप कितना मजबूत है। मतलब इस पर टी फोर हमले अभी कुछ नहीं कर पाते, लीडरलेस तो बिल्कुल कुछ नहीं कर पाते। तो इसी तरीके से भाई देखो गिल्ड क्वेस्ट आपका डिपेंड करेगा जो भी, वो आपके सिर्फ टास्क पे डिपेंड करेगा आप कौन सा टास्क ले रहे हैं। क्योंकि भाई देखो जितना अच्छा टास्क होगा उतना, तो भाई लोग जैसे कि मैं आपको बता रहा था जो टास्क आप लेंगे वही सबसे अच्छा रहेगा आपके लिए। तो भाई देखो दो टास्क तो मैंने आपको बता दिए, जो फेक हेल्प है ये पूरे टाइम आता है, बाकी ये गैदरिंग वाला सिर्फ लास्ट के टू डेज़ में मिलेगा आपको, जो मतलब इवेंट रहता है। भाई गैदरिंग में और भी रहते हैं, देखो जैसे क्लियर लेवल फाइव, ये मुश्किल होता है थोड़ा क्योंकि लेवल फाइव मोस्टली लोग इस टाइम ऑक्यूपाई करके रखते हैं। और तीसरा जो आपका मैंने बताया आपको जैसा कि, कि भाई आप मतलब जो आपका रैली लीड्स का होता है, रैली का जो टास्क होता है वो करो, क्योंकि वो, वो हमेशा आता है, वो पूरे जितना गिल्ड फेस्ट होता है उसमें रहता ही है। मोस्टली आप उसको ट्राई करिए क्योंकि 140 पॉइंट्स के अप्रॉक्स आता है, 130 से कम आता ही नहीं है वो, तो वो बहुत ईजी और अच्छा रहता है सबके लिए। तो भाई आप इस तरीके से मतलब ये जो टास्क है आपको यही कलेक्ट करने हैं। और एक और टास्क मैं आपको बता देता हूँ जो आपके काम आने वाला है। भाई आप पूरे मंथ मतलब जो आप गिल्ड कॉइन्स गिल्ड शॉप से जो मतलब कलेक्ट करते हैं ना कॉइन्स, उनको बचा के रखिए। इससे क्या होगा, आप जैसे ही गिल्ड फेस्ट आता है, आप निन्यानवे हज़ार का ये जो रेयर ज्वेल चेस्ट आता है आप इसको खरीदिए।
और इससे क्या होगा, आपको जो भी स्पेंडिंग करनी है मतलब गिल्ड कॉइन्स की, तो वो इसी टाइम करो। इससे क्या होगा, आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि इसमें एक टास्क आता है जिसमें आपको गिल्ड कॉइन यूज़ करने होते हैं वन फोर्टी मतलब क्या अप्रॉक्स आता है वो टास्क, तो जो बहुत औसम है वो टास्क। तो भाई आप इसका भी मतलब कलेक्ट कर सकते हैं पूरे टाइम Guild Fest, क्योंकि हर महीने आता है, तो भाई आपको इसमें पॉइंट्स बनाने ही होते हैं। और इसमें पॉइंट बनाने का रीज़न भी देखो भाई क्या होता है, आपको यहाँ पर देखो कितने अच्छे अच्छे मतलब गिफ्ट्स वगैरह मिलते हैं जो कि बहुत औसम रहते हैं। तो यही चार इवेंट्स हैं जो आपको मतलब कलेक्ट करने होंगे इसमें से। ये सबसे ईजी होने वाले, ये हर बंदा कर पाएगा। मैंने इस तरीके से आपको बताया कि ये हर कोई कर पाएगा। गैदरिंग आप भी करते हैं, मैं भी करता हूँ, तो ये हर किसी के लिए पॉसिबल है। रैली लीड्स आप ज्वाइन करिए, आप ईजिली मतलब, और भाई रैली वाले टास्क में बस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि वो रैली काउंट नहीं करेगा। अगर आपके तीनों स्पॉट फुल हो गए और आपने इसमें डिलीट नहीं किया तो वो रैली इसको काउंट नहीं करेंगे। तो इसीलिए हमेशा ये ध्यान रखिए कि आप रैली वाला टास्क कर रहे हैं तो यहाँ पर ये जो स्पॉट्स होते हैं इनको खाली रखिए, क्योंकि ये बहुत सही रहता है। तो भाई ये हो गया आपका सबसे बढ़िया चीज़ है, तो ये सबसे बढ़िया टास्क हो गया आपके। अभी देख सकते हो भाई मेरा, ये देखो भाई मतलब मेरे 923 पॉइंट हो चुके हैं सिर्फ सात टास्क में, मतलब समझ रहे हो भाई अभी भी एक टास्क मेरे पे बचा हुआ है। तो 923 पॉइंट्स बहुत ही सही पॉइंट है एक मतलब 70 मिलियन माइट के लिए। तो यही आपके देखो भाई डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप क्या टास्क चुनते हैं, क्योंकि मेरे गिल्ड में मोस्टली मैं बता रहा हूँ आपको बड़े-बड़े प्लेयर्स हैं तो वो बहुत ज़्यादा बना लेते हैं, क्योंकि भाई उन पर स्पीडअप वगैरह बहुत ज़्यादा होता है, तो इसीलिए। तो चलिए भाई इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। जो वो टास्क बताएं आप उनको कंप्लीट करें, Guild Fest को एंजॉय करिए। Thank you so much, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।